अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, सर साकिब हेयर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज से हम shortstories का सेक्शन शुरू कर रहे हैं। इसमें से स्टूडेंट आपको टोटल क्वेश्चंस नाइन आएंगे ये चैप्टर्स में से। जो शॉर्ट स्टोरी के question है वो टोटल आपको पहले नंबर पर ही ये सवाल आता है पेपर में, और इसके नौ सवाल आपसे पूछे जाएंगे। आपने छः अटैम्प्ट करने हैं, हर एक के नंबर हैं दो, और ये है आपका बारह नंबर का पोर्शन। ठीक है जी। तो उसमें जो पहला लेसन है हमारे पास है शॉर्ट स्टोरी का, वो है Button Button. सबसे पहले जी इसकी मैं आपको जो सा ओवरव्यू बता देता हूँ, Translation बता देता हूँ, थीम बता देता हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह इसके क्वेश्चंस को रीड करेंगे। ये कहानी जिसके गिर्द घूमती है वो फर्स्ट करैक्टर हमारे सामने आता है नॉर्मा का। नॉर्मा और उसके बाद उसका हस्बैंड जिसका नाम बताया गया है जी आर्थर, और एक नेगेटिव रोल जिसने वो किरदार निभाया है इस शॉर्ट स्टोरी में वो है स्टीवर्ट। स्टूडेंट्स, ये कहानी न्यूयॉर्क की है। नॉर्मा और उसका जो हस्बैंड है वो अपनी अपनी जॉब पर जाते हैं, रूटीन वाइज अपनी जॉब पर सुबह जाना और शाम को घर वापस आना। रूटीन कुछ ऐसी है कि नॉर्मा आर्थर से पहले घर पहुंचती है, फिर उसके लिए रात का खाना तैयार करती है और दोनों मिलकर फिर रात का खाना खाते हैं। यानी कि आर्थर बाद में आता है, नॉर्मा काम से पहले आ जाती है। तो ऐसे ही कुछ जो सा सूरत हाल है कि वो एक दिन काम से वापस आती है तो देखती है कि दरवाज़े के आगे एक डिब्बा पड़ा हुआ था। वो डिब्बे को उठाती है और डिब्बे को उठाकर देखती है कि वहाँ उस जगह पर button, यानी कि एक button भी है जिसको हम पुश कर सकते हैं, लेकिन वो लॉक है उस जगह से। उसके गिर्द कोई शीशे का गिलाफ है और उसको चाबी से खोला जा सकता है। चूँकि चाबी नहीं होती तो वो क्या करती है, वो चाबी चूँकि उसके पास नहीं है, वो डिब्बे को उल्टाती है। नीचे एक पेपर सा होता है चिपका हुआ और पेपर पर लिखा होता है Mister Stewart will call you at night eight P M. Mister Stewart आपको मिलने के लिए आएंगे, ठीक है, sorry, Mister Stewart will meet you, Mister Stewart आपको मिलने के लिए आएंगे एट एट पी एम, यानी कि रात को आठ बजे। वो डिब्बा उठाकर अंदर रख देती है और अपने मामूल के मुताबिक वो खाना जो है वो तैयार करना शुरू कर देती है। अब होता यह है कि आर्थर आ जाता है, अपने कमरे में जाकर बैठ जाता है और वो ही हस्बे मामूल जो दोनों की रूटीन होती है। रात को पूरे आठ बजे वाकई एक घंटी बजती है।
आर्थर उठ के चेक करने लगता है तो नॉर्मा कहती कहती है आप ना उठें, मैं खुद चेक करती हूँ। वो देखती है कि छोटे कद का आदमी अपनी हैट उतार कर वेलकम करता है जी उसे। नॉर्मा सोचती है ये कोई चीज़ सेल करने वाला है, क्योंकि वहाँ पर डोर टू डोर चीज़ें सेल होती हैं, तो कहती है कोई चीज़ ये सेल करने वाला है। नॉर्मा उसकी बात पर कोई तवज्जो नहीं देती, इसलिए उसका लहजा गुस्से में आ जाता है कि मेरी बात ये सुन नहीं रही खतून, मैं तो इसको बात समझाने के लिए आया हूँ। बहरहाल जब उसका ऊंचा लहजा हो जाता है, गुस्से वाला लहजा हो जाता है, ऑफेंसिव सिचुएशन में आ जाता है, तो आर्थर अपने कमरे से आता है। आर्थर अपने कमरे से आता है, जी कौन, यानी कि पूछने के लिए कौन जिसकी आवाज़ ऐसी आ रही है। वो आगे से मुखातिब कर लेता है आर्थर को। आर्थर उसको अपने साथ कमरे में ले जाता है और उसको नॉर्मा की कुर्सी में बिठा देता है। वो कहता है जी आप किस सिलसिले में मिलने के लिए हमें आए हैं? कहता है जनाब मैंने एक डिब्बा भेजा था, वो डिब्बा किधर है? नॉर्मा डिब्बा ले आती है, मेज़ पर रख देती है। अपनी कोट की अंदरूनी जेब से वो चाबी निकालता है, वो जो बटन वाला हिस्सा है जो शीशे के गिलाफ का है वो उसको उतारता है। उतारने के बाद कहता है कि ये एक ऑफ़र है आपके लिए हमारे इदारे से। कहते हैं जी क्या ऑफ़र है? इस बटन को कहता है दबाएंगे तो दुनिया में कोई भी अनजाना बंदा मर जाएगा जिसको आप लोग जानते ही नहीं होंगे, और इसके एवज़ आपको पचास हज़ार डॉलर मिल जाएंगे। This is a big amount, पचास हज़ार डॉलर। आर्थर आगे से कहता है this is kind of joke, क्या ये कोई मजाक की किस्म थी एक? कहता है no, this is genuine offer. Arthur बड़ा इस चीज़ को अजीब समझता है। कहता है इस बटन का ताल्लुक हमारे दफ्तर के साथ है, बटन दबाएंगे हमारे दफ्तर में पता लग जाएगा और वो बंदा दुनिया में कोई ना कोई अनजाना आदमी जिसको आप जानते ही नहीं होंगे वो मर जाएगा। अब आर्थर गुस्से में आ जाता है, कहता है अगर तो ये मजाक था तो ठीक है, लेकिन अगर ये मजाक नहीं संजीदा कोई बात है तो इंतहाई घटिया तुमने बात की है। उसके हाथ में डिब्बा थमाता है और कहता है यहाँ से दफ़ा हो जाओ। अब वो गुस्सा करने की बजाय जाते हुए अपना कार्ड टेबल पर छोड़ देता है। कहता है ये मुस्तकबिल में हो सकता है तुम्हें ज़रूरत पड़े मेरी, और वो चले जाता है। आर्थर उस कार्ड को फाड़ कर फाड़ देता है, उछाल देता है, टुकड़े उसके जो है ना दो हिस्सों में जो तकसीम करता है वो वो टुकड़े मेज़ पर भी पड़े होते हैं। उस रात आर्थर तो आराम से सो जाता है, लेकिन नॉर्मा को नींद नहीं आती। यानी कि पचास हज़ार dollar, it's a big amount. यानी कि वो सोचती है अगर ये अमाउंट हमें मिल जाए तो इसे हम क्या क्या नहीं खरीद सकते हैं, घर अपना, गाड़ी अपनी, अयाश वाली ज़िंदगी, काम करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो डेली जॉब पर जाते हैं आते हैं।
खैर, अगले दिन वो बात करती है आर्थर से। नॉर्मा जब आर्थर से बात करती है तो वो अपने दांतों पे ब्रश जो सा ना वो लगा रहा होता है, तो बड़ा उसे पूछती है, कहती है क्या तुम्हें इसमें तजस्सुस है जो गुज़िश्ता रात वो आदमी ने बात की डिब्बे के बारे में? आर्थर कहता है कि मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। फिर उसे वो बात करती, कहती हो सकता है ये किसी किस्म की तहकीक हो। आर्थर लापरवाही से कंधे उचका कर कहता है, कहता है हो सकता है, लेकिन उसे कोई गर्ज नहीं। खैर, वो सो जाते हैं। फिर जैसे ही वो उस काम के लिए निकलती है तो वो आर्थर से चोरी वो टुकड़े जो पर्स में रख लेती है, जो कि वो फाड़ कर गया था, जो उसने आर्थर ने फाड़ दिए थे, तो वो उसको <clears throat> अपने पर्स में रख लेती है। अब पर्स में रखने के बाद जब वो अपने कॉफ़ी ब्रेक पर चल चली जाती है तो वो स्कॉच टेप के साथ जो है ना वो जोड़ती है कार्ड को। सिर्फ और सिर्फ स्टीवर्ड का नाम और फ़ोन नंबर उस पर प्रिंटेड होता है। अब वो इज़्तिराबी तौर पर इम्पल्सिवली कॉल उसको कर देती है बगैर सोचे समझे। वो बंदा बड़ा शातिर होता है, वो जल्दी जांच लेता है कि इनको डिब्बे की ज़रूरत है। जब वो तारुफ करवाती कि मैं मिसिस आर्थर बोल रही हूँ और मुझे ये बताओ कि ये तुम किस इदारे की नुमाइंदगी कर रहे हो, क्या कोई ये बहुत बड़ी साजिश तो नहीं जो तुम हमारे ख़िलाफ़ कर रहे हो? वो कहता है प्यारी खातून ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बात को समझ रही हैं मिस्टर आर्थर की बजाय, इसलिए मैं आपको डिब्बा दोबारा थमा देता हूँ। कहती है ऐसी ज़रूरत नहीं है और ना ऐसी कोशिश भी करना। लेकिन जब वो वापस काम से आती है तो डिब्बा फिर आगे पड़ा होता है और अब चाबी भी होती है, तो वो चाबी लेकर, वो डिब्बा साथ लेकर वो किचन के नीचे वाली अलमारी में छुपा देती है। बड़े सोच विचार करने के बाद जब उसको पता लगता है कि आर्थर के आने का टाइम होता है तो उसको छुपा देती है। खैर, उस रात तफसीली गुफ्तगू होती है। कहती है आर्थर मुझे लगता है कि ये किसी किस्म की नफ्सियाती तहकीक है। आर्थर कहता तुम किसके बारे में बात कर रही हो? कहती है वही डिब्बे के बारे में। आर्थर फिर सुनी अनसुनी बातें करता है, यानी कि उसको कोई दिलचस्पी ही नहीं इसमें। कहती है फ़र्ज़ कर लेते हैं अगर ये एक हकीकी और जेन्युइन ऑफ़र है और वो कोई बंदा अरबपति है, आदमी मिलीनियर कोई बंदा है जो ऐसा करना चाहता हो लोगों के साथ कि कौन हो सकता है इस तहकीक में जो है ना वो शमूलियत अख्तियार करें और कितने लोग ऐसे रद्द अमल का इजहार करें। खैर, वो <clears throat> उसकी बात को गौर से सुनता है, कहता है चलो फ़र्ज़ कर ही लेते हैं, तो क्या तुम पचास हज़ार डॉलर की है जो सा वो उसको मद्देनज़र रखते हुए वो button को दबा दोगी पचास हज़ार डॉलर के लिए, चाहे तुम्हें इसके लिए कत्ल ही क्यों ना करना पड़ जाए। कहती है किस किस्म का कत्ल? कहती है एक, एक आदमी जिसको तुम जानते ही नहीं, पहचानते ही नहीं, कभी मिले भी नहीं, तो उसके लिए कत्ल क्यों? कहता है मैं नहीं चाहता कि कोई चाइना का किसान मेरे लिए मर जाए, पेंसिल्वेनिया की कोई लड़की है, कोई लड़का उस मर जाए, साथ वाले ब्लॉक की कोई खूबसूरत बच्ची मेरे यानी कि मेरी वजह से मर जाए, और हम क्या इसके लिए कातिल बन जाएंगे? है वो आगे से बात टोकती, कहती है तुम गलत सोच रहे हो आर्थर। कहता है मैं कैसे गलत सोच सकता हूँ? कहती है इस पचास हज़ार डॉलर की जगह यानी कि उसके लिए इसको यूज़ करते हुए हम बहुत कुछ कर सकते हैं। अक्सर हमने जो यूरोप की बात की है ट्रिप की, वहाँ पर जजीरे पर अपना एक खूबसूरत घर लेने की, गाड़ी लेने की, तो अगर हमें मौका मिल ही रहा है तो हम इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए। आर्थर जाकर सो जाता है। उसको पता है कि इससे बात करना, नॉर्मा से बात करना बेफजूल है। अब वो उठ के जब चले जाता, सो जाता है, तो नॉर्मा मामूल से पहले उठती है अगले दिन, उसकी पसंद की सारी चीज़ें तैयार करती है नाश्ते में। जब वो उठता है तो उठकर खुश हो जाता है, कहता क्या आज कोई तकरीब है? कहती है नहीं, ये मैंने अपनी मर्ज़ी से किया। नाराज़गी का भी इजहार करती है। अब वो उसके साथ जब बैठ कर नाश्ता करने लगता है तो कहती है कि मैं वो नहीं जो आपने रात को कहा। कहता मैंने क्या नहीं कहा? यही कि मैं खुद गर्ज हूँ, अपने बारे में सोचती हूँ। कहता मेरा मतलब वो नहीं था, तुम गलत समझी। कहती मैं सारा कुछ समझ गई थी, लेकिन जो मैंने बात की वो हम दोनों के लिए की। अब आर्थर कहता कहता तुमने फिर वही बात शुरू कर दी, तुम मुझे वो काम पर क्यों उकसा रही हो जो मैं करना ही नहीं चाहता। वो अपना नाश्ता छोड़कर काम की तरफ चले जाता है। नॉर्मा को गुस्सा आता है, वो डिब्बे को निकालती है और सोचती है उस button की तरफ गौर घूरते हुए, कहती है इस बेमतलब button के लिए हमने इतना झगड़ा किया दोनों मियाँ बीवी ने। Button को प्रेस कर देती है और वो वेस्ट बास्केट में फेंक कर डिब्बे को काम पे चली जाती है। वापस जब आती है तो फ़ोन की घंटी बज रही होती है। ये फ़ोन उठाती है तो लिनक्स हॉस्पिटल से कॉल होती है। कहती है कि आप मिस्टर आर्थर की क्या लगती हैं? कहती है कि मैं उसकी बीवी बात कर रही हूँ। कहती है कि आज सुबह, आज सुबह उनका एक्सीडेंट हो गया। <clears throat> कहती है वो कैसे? कहते हैं कि वो गाड़ी के इंतज़ार में, रेलगाड़ी के इंतज़ार में प्लेटफॉर्म पे खड़े थे, तो उनको कहीं से धक्का लगा, वो चलती गाड़ी के साथ जाकर टकराए और कुचले गए। ये एक बड़ी शॉकिंग न्यूज़ होती है उसके लिए। ऐसे लगता है जैसे कि उसके साथ कोई झूठ बोल रहा है। एक सर्द लहर जो है ना वो उसके जिस्म में दौड़ती है और वो साकिन हो जाती है। खैर, वो अपने आप को घसीटते हुए किचन तक पहुंचती है, डिब्बा निकालती है। डिब्बा निकालने के बाद उसको रगड़ती है, तोड़ती है, उसकी फिंगर्स कट जाती है, ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। लेकिन जब डिब्बा खोलती है तो उसमें कुछ नहीं होता। लेकिन उससे पहले, उससे पहले ये कॉल करती है। जब ये हॉस्पिटल से कॉल आती है ना, तो हॉस्पिटल से कॉल बंद करने के बाद वो करती है स्टीवर्ड को कॉल, कहती है कि तुमने कहा था कि बटन दबाने पर कोई बंदा मर जाएगा, लेकिन वो अनजाना होगा, तुम उसको जानते, तुम लोग उसको जानते नहीं होगे। ये तो मेरा हस्बैंड मर गया, आर्थर मर गया। वो बड़ी प्यारी तंज करता है आगे से, कहता मेरी प्यारी खातून, अगर आप अपने हस्बैंड को जान लेती ना तो आप ये काम कभी ना करती। इट मीन्स, यानी कि उसके कहने का मतलब ये है कि उसने अपने हस्बैंड को जाना ही नहीं। अगर वो वाकई जान लेती तो वो ये काम कभी ना करती। बहरहाल उसके बाद वो डिब्बे की तरफ बढ़ती है, वो अपने जिस्म को घसीटते हुए, इतना यानी कि उसके लिए मुश्किल हो जाता है, वो डिब्बे को निकालती है, उसको रगड़ती है, उखाड़ती है उसकी लकड़ी को, अंदर कुछ भी नहीं होता, ना कोई वायर, ना कोई ट्यूब, ना कोई स्क्रू वगैरह, तो ना कोई ट्रांजिस्टर वगैरह होता है। लेकिन उसको फिर वहाँ पर जब रोती है, चिल्लाती है, तो आर्थर की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी याद आ जाती है, जो कि पच्चीस हज़ार डॉलर थी। वो पच्चीस हज़ार डॉलर कुछ इस तरीके की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी थी, उसकी बीमा थी, लाइफ का बीमा ये था उसने करवाया हुआ कि अगर मेरी हादसाती मौत हो जाती है तो ये पॉलिसी डबल हो जाए, पच्चीस हज़ार की जगह क्या हो जाए, पचास हज़ार हो जाए, ठीक है। तो फिर उसको ये पैसे उसके इवज़ मिल जाती हैं। तो लेकिन वो ख़ुद यानी कि ख़ुद कंसीडर करती है कि मैं एक लालची खातून निकली हूँ, मैंने लालच की बनी, यानी कि लालच करते हुए अपने खाविंद का खुद ही कत्ल कर दिया। तो ये है जी लालच एक बुरी बला है, उसके इवज़ ये कहानी लिखी गई है। बड़ी इंटरेस्टिंग ये कहानी है। आए ज़रा जी question की तरफ बढ़ते हैं। Why did Norma consider the tone and attitude of Mr. Stewart offensive? क्यों नॉर्मा ने समझा, कंसीडर कहते हैं स्टूडेंट समझना, टोन कहते हैं बच्चों लहजा। नॉर्मा ने क्यों समझा लहजा रवैया स्टीवर्ट का ऑफेंसिव गुस्से वाला? क्योंकि स्टीवर्ट इंसिस्टेड ऑन, क्योंकि स्टीवर्ट जोर दिए हुए था टॉकिंग टू हर, उससे बात करने के लिए, लेकिन she was busy at that moment, वो उस लम्हा मसरूफ़ थी, लिहाजा उसका जो लहजा था वो गुस्से वाला हो गया।
Why did Arthur disagree, क्यों नहीं नाराज़ था अपनी बीवी से? नॉर्मा चाहती थी रकम हासिल करना button दबाने पर, लेकिन आर्थर ने समझा कि ये गैर अखलाकी है एंड एक कत्ल, मर्डर यानी कत्ल है, लिहाजा डिसएग्रीड हो गया, नाराज़ हो गया अपनी बीवी से। Question number 3, why did Norma persuade? Persuade कहते हैं स्टूडेंट्स कायल करना। क्यों नॉर्मा ने कायल किया अपने खाविंद को टू एग्री विद हर, उसके साथ रजामंद हो जाए? क्योंकि she wanted to improve, वो इस्लाह करना चाहती थी, बेहतर करना चाहती थी अपने लाइफस्टाइल को विद प्राइज मनी, इनाम वाली रकम से। She also wish, उसकी ख्वाहिश थी टू बाय, कि ख़रीद लो एक उम्दा घर और दूसरी आसाइशात वाली चीज़ें। What were the reasons Norma gave to her husband, वो क्या वजूहात थी? रीजन कहते हैं वजूहात। वो क्या वजूहात थी नॉर्मा ने अपने खाविंद को दी टू एक्सेप्ट द ऑफर, के पेशकश को कबूल कर लो। नॉर्मा टोल्ड आर्थर, नॉर्मा ने आर्थर को बताया कि it might be some kind of psychological research, ये किसी किस्म की नफ्सियाती तहकीक हो सकती है, किसी किस्म की नफ्सियाती तहकीक हो सकती है, लिहाजा we should accept this offer, हमें इस पेशकश को कबूल कर लेना चाहिए। She also thought that, उसने ये भी सोचा कि, कि जो मौत है एक अनजाने बंदे की, कोई संजीदा मामला नहीं। Question number 6, what was the message Norma received on pushing the button? <clears throat> Button दबाने पर नॉर्मा ने क्या पैगाम वसूल किया? Norma received the message, Norma ने पैगाम वसूल किया हस्पताल से, of her husband tragic death, उसके खाविंद की हादसाती मौत हो गई। Question number 7, what is the significance, क्या निशानदेही करती है जी आर्थर की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी? आर्थर की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी पच्चीस हज़ार डॉलर थी, which was to be double, जो कि डबल हो जानी थी, इंडेमनिटी, नुकसान को पूरा करने में, इन द एक केस ऑफ एक्सीडेंटल डेथ, हादसाती मौत के केस में। Question number 8 student, did Norma remain normal, क्या नॉर्मा नॉर्मल रही ऑन हियरिंग द न्यूज़, खबर सुनने पर, ऑफ द एक्सीडेंट, हादसे की, ऑफ हर हस्बैंड, अपने खाविंद के, अपने खाविंद के हादसे की खबर सुनने पर क्या नॉर्मा नॉर्मल रही? नो, नहीं, Norma did not remain normal, Norma normal ना रही। She was deeply shock, गहरा सदमा हुआ। She could neither seems to breathe, ना तो वो सांस लेते हुए नजर आती थी, ब्रीथ कहते हैं सांस लेना, ना तो वो सांस लेते हुए और ना ही चलते हुए दिखती थी। ठीक है, तो ये स्टूडेंट question नंबर 8 तक इम्पोर्टेंट है। तो ये इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको Translation की ओवरव्यू की थीम की अच्छी तरीके से समझ आई और क्वेश्चंस की भी समझ आई। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।